Welcome back on AQ English learning channel. इस वीडियो लेसन में दोस्तों हम सीखने वाले हैं पीने की 30 चीज़ों के English नाम। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल AQ English को सब्सक्राइब नहीं किया है, अपने English इंप्रूव करना चाहते हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी तमाम आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल जाया करें। दोस्तों हमारे इस चैनल पर मौजूद तमाम वीडियो लेसन्स के पीडीएफ नोट्स आप हर एक वीडियो की डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दी गई लिंक से बआसानी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों आपको सिखाते हैं पीने की 30 चीज़ों के English नाम। दोस्तों लीमू पानी को English में बोला जाता है लेमोनेड। लेमोनेड। मेरे साथ साथ इन वर्ड्स को रिपीट करते रहिएगा ताकि आपके लिए इन वर्ड्स को बाद में बोलना मुश्किल ना हो। कॉफ़ी। दोस्तों कॉफ़ी को English में कॉफ़ी बोला जाता है, कॉफ़ी। सर्द चाय। सर्द चाय, सर्द चाय को English में बोलेंगे iced tea. Iced tea. Hot chocolate. Hot chocolate को हॉट चॉकलेट ही बोलेंगे, hot chocolate. Milk shake. Milk shake को दोस्तों English में मिल्क शेक ही बोला जाता है और मिल्क शेक मुख्तलिफ़ तरह के होते हैं, जैसे स्ट्रॉबेरी मिल्क शेक है, इस तरह से मैंगो मिल्क शेक है, बनाना मिल्क शेक है। तो मुख्तलिफ़ तरह के मिल्क शेक होते हैं और इसमें मिल्क यानी दूध शामिल किया जाता है और फ्रूट्स जिस तरह से मैंगो है, स्ट्रॉबेरी है, बनाना है, इस तरह के मुख्तलिफ़ फ्रूट्स यूज़ किए जाते हैं। तो इन चीज़ों से मिलकर बनता है milk shake. Alright, next word is पानी। आम पानी को English में वाटर बोला जाता है, वाटर। और दोस्तों साफ़ पानी जो पीने के लिए बेहतरीन होता है उसको English बोलेंगे मिनरल वाटर। मिनरल वाटर। और ये मुख्तलिफ़ कंपनीज़ का होता है, जैसे नेस्ले है, एक्वाफिना है, इस तरह से मुख्तलिफ़ कंपनीज साफ़ पानी प्रोड्यूस करती हैं। नेक्स्ट वर्ड is चाय। चाय को दोस्तों English में टी बोला जाता है, टी। दूध। दूध को English में मिल्क कहते हैं, मिल्क। शराब। शराब को दोस्तों English में वाइन कहते हैं, वाइन। हल्की शराब। हल्की शराब का मतलब ये है कि जिसमें नशा कम हो उसको English में बोलते हैं बियर, बियर। सोडा। सोडे को सोडा ही बोला जाता है।
सब्ज़ चाय। सब्ज़ चाय को दोस्तों English में ग्रीन टी कहते हैं, ग्रीन टी। लीमू वाली चाय जिसमें लीमू का इस्तेमाल होता है, इसको English में बोलेंगे लेमन टी, लेमन टी। आम का शेक, आम के शेक को English बोलेंगे मैंगो शेक, मैंगो शेक। चॉकलेट दूध, चॉकलेट दूध यानी चॉकलेट वाला जो दूध होता है उसको English में चॉकलेट मिल्क कहते हैं, चॉकलेट मिल्क। टमाटर का जूस, टमाटर के जूस की English है टमाटो जूस। टमाटो टमाटर को कहते हैं और टमाटर के जूस को टमाटो जूस। स्मूथी, स्मूथी को English में बोलेंगे स्मूदी, स्मूदी। फालूदा, फालूदे की English है दोस्तों फ्लमरी, फ्लमरी। नारियल मिला दूध, नारियल मिले दूध को English बोलेंगे coconut milk, coconut milk. Coconut बोला जाता है नारियल को। माल्टे का जूस, माल्टे के जूस को English बोलेंगे ऑरेंज जूस, ऑरेंज जूस। फालसे का जूस, फालसे को दोस्तों English में ग्रेविया कहते हैं, ये इसका साइंटिफिक नेम है और फालसे को English में फालसा भी कहा जाता है, ये भी ठीक है। फालसे के जूस की English है फालसा जूस या ग्रेविया जूस, ग्रेविया जूस। गन्ने का जूस, गन्ने के जूस को दोस्तों English में कहते हैं sugar cane juice, sugar cane juice. Sugar cane कहते हैं गन्ने को और गन्ने के जूस को शुगर केन जूस। सेब का जूस, सेब के जूस को English में एप्पल जूस बोला जाता है, एप्पल जूस। बादाम वाला दूध, बादाम वाले दूध को English बोलेंगे आलमंड मिल्क, आलमंड मिल्क। सेब की शराब, सेब की शराब को English में बोला जाता है साइडर, साइडर। नारियल का पानी कोकोनट वाटर, कोकोनट वाटर। फल का रस फ्रूट जूस, फ्रूट जूस।
कोको का जूस। कोको दोस्तों एक किस्म का फ्रूट होता है जिसका जूस बनाया जाता है और इसको English बोलेंगे कोको जूस। Coco juice. फलों का मशरूब कॉकटेल। कॉकटेल दोस्तों बनाया जाता है मुख्तलिफ़ किस्म के फ्रूट्स को यूज़ करके एक मशरूब बनाया जाता है, एक जूस बनाया जाता है जिसे कॉकटेल बोला जाता है। जी दोस्तों, ये था हमारा आज का लेसन जिसमें हमने सीखा है पीने की तीस चीज़ों के English नाम। दोस्तों लेसन पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार कीजिएगा। और इस तरह की मज़ीद English लर्निंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल AQ English को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपसे मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।